क्वेश्चन नंबर फाइव को हम करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अनुपात। तो बच्चों यहाँ पे दिया है अनुपात, इसको हम अनुपात में इस तरह लिखते हैं। तो दो संख्याएं हैं, उनका अनुपात तो ये है और उनका अंतर जो है अट्ठारह है। इनको ज्ञात करना है, संख्याओं को ज्ञात करना है। आप सबसे पहले तो दो संख्या है, संख्या कौन सी है, तो अभी हम एक ही चर को अनुपात में मतलब यूज करते हैं, प्रयोग करते हैं। जब बड़ी क्लास में जाओगे तो दो चर का यूज होगा, तो वहाँ पर दोनों को अलग अलग ले सकते हैं, लेकिन हम अभी एक ही चर को पढ़ते हैं, इसलिए एक चर में केवल एक को ही लेना है। तो संख्याओं का अनुपात लिखो सबसे पहले, संख्याओं का अनुपात। ये आपको पहले से आपके क्वेश्चन में दिया है, कितना है, पाँच अनुपात तीन। ये पाँच अनुपात तीन है। माना प्रत्येक संख्या बराबर x के गुणज में है, तो x मानते हैं, माना प्रत्येक x, तो पहली संख्या कितना है, पाँच, तो इससे गुणा कर दो तो पाँच एक्स हो जाएगा, ठीक है। दूसरी संख्या तीन से गुणा कर दो, तीन एक्स, ठीक है। अब ये दोनों आपकी संख्याएं मिल गई, पहली संख्या मिल गई, दूसरी संख्या मिल गई, ये हो गई पहली और ये हो गई दूसरी। अब क्या करना है, इनका अंतर, यहाँ पर अंतर माने घटा दिया है, तो बड़े से ही छोटा घटता है, तो अंतर, दोनों का अंतर लिखना पड़ेगा यहाँ पर, दोनों का अंतर, और अंतर है कितना, अट्ठारह। अब यहाँ अंतर ये अट्ठारह है, तो इनमें से इसे घटाओ, इसके नीचे पाँच एक्स माइनस तीन एक्स, और ये बराबर हो गया अट्ठारह। ये आपका अंतर आ गया, पाँच एक्स घटा तीन एक्स, ये अंतर हो गया, अंतर ही घटा होती है। और इधर की संख्या कितना अंतर बताया गया, इधर हम अंतर बना रहे हैं, इधर दिया हुआ है। अब इसमें से घटाएंगे, घटा है तो क्या करेंगे, घटाएंगे, तो पाँच में से तीन घटाएंगे तो दो आएगा। ये घटता नहीं, जैसे पाँच आम है तो पाँच आम में से तीन आम निकालेंगे तो दो आम होगा, ना कि दो होगा। पाँच में से तीन दो, लेकिन पाँच आम में से तीन आम तो दो आम। ये हो गया दो एक्स बराबर अट्ठारह। ये सिंपल तरीका, ऐसा क्वेश्चन आपने किया है। अब एक्स बराबर हो गया अट्ठारह के बटे दो कट दो, कितना हो गया नौ। तो x बराबर कितना आ गया, नौ आ गया। अब यहाँ लिखो पहली संख्या, ये आपने निकाला तो x का मान निकाला है, तो पहली संख्या, अब संख्या आपकी पहली कितनी है, पाँच एक्स, यहाँ लिखो पाँच एक्स और पाँच यही रहेगा, x का मान यहाँ कितना निकला है नौ, तो ये हो गया पैंतालीस। दूसरी संख्या बराबर तीन एक्स, तो तीन गुणे नौ, यहाँ भी नौ एक्स की जगह पे वही आएगा और ये हो गया सत्ताईस। ये उत्तर हो गया। अगर चेक करना है तो देखो पैंतालीस अनुपात मतलब बटे होता है सत्ताईस, काट दो, नौ पचे पैंतालीस, नौ तिया सत्ताईस, पाँच बटा तीन आ गया और ये बराबर हो गया पाँच अनुपात तीन। ये चेक हो गया, सही है हमारा आंसर। ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया, ये हो गया आंसर। ठीक, आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, तीन लगातार पूर्णांक। एक तो पूर्णांक पूर्णांक है, तीन है, लगातार है। पूर्णांक जानते हैं आप लोग? पूर्णांक का मतलब जो पूर्ण में होता है, जो दशमलव में नहीं होता है। पूर्णांक होता है दो, पाँच, सात, नौ, दो दशमलव एक, एक दशमलव नौ, इस तरह का जो होगा ये नहीं है। मतलब जो दशमलव में संख्या होती है वो पूर्णांक नहीं होती, जो दशमलव में नहीं होती वही पूर्णांक होता है। तो यहाँ पर बच्चों तीन लगातार पूर्णांक है और उनका जोड़ इक्यावन है, उन्हीं को ज्ञात करना है पूर्णांक। तो यहाँ माना पहला पूर्णांक दिख रहा है बच्चों, पूर्णांक बराबर एक्स, लगातार मतलब एक एक बढ़ता जाएगा। तो दूसरा पूर्णांक, इसका मतलब ये लिखा है, उससे एक ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, तीसरा पूर्णांक इससे एक और ज़्यादा हो गया, एक है, एक और जोड़ दो तो ये हो गया एक्स जमा दो। ठीक, आ गया क्वेश्चन। पहला पूर्णांक एक्स, दूसरा एक्स जमा एक, तीसरा इससे एक ज़्यादा ये हो गया, इससे ज़्यादा ये हो गया, और इन तीनों का योग कितना, इक्यावन। प्रश्नानुसार तीनों पूर्णांकों का योग कितना है, फिफ्टी वन है, इक्यावन है। अब तीनों का योग तो यही तीनों लिखो, पहला एक्स है, दूसरा एक्स जमा एक है, तीसरा एक्स जमा दो है, और इनको मिला के कितना है, इक्यावन है। अब गिनती एक में जोड़ना है, एक्स एक में एक दो तीन, ये हो गया तीन एक्स, और दो और एक ये तीन, और ये हो गया इक्यावन। अब इस जमा को इधर ले जाके घटा दो, तीन एक्स बराबर इक्यावन घटा तीन, क्योंकि प्लस है इधर आके माइनस हो गया, तीन एक्स बराबर हो गया अड़तालीस, एक्स बराबर अड़तालीस, ये तीन गुणा है इधर आके भाग हो जाएगी तो कटेगा तो सोलह आया, जिसको काटना ना आए उसको तीन से इसे भाग दे दो, ठीक है, तीन एक कम तीन, एक आठ, तीन छः अट्ठारह, ठीक है, तो ये सोलह हो गया, सोलह आ गया। अब यहाँ पे आंसर आ जाएगा पहला पूर्णांक बराबर x और ये बराबर है सोलह। दूसरा पूर्णांक x जमा एक है तो सोलह और जमा एक, जो x की वैल्यू यहाँ निकलती है वही x की जगह पे रखा जाएगा। ये हो गया सत्रह। और तीसरा पूर्णांक हो गया x जमा दो, तो ये हो गया सोलह जमा दो, कितना हो गया अट्ठारह। देखो ये है सोलह, ये है सत्रह, ये अट्ठारह, लगातार हो गया सोलह सत्रह, ऐसे मिला लो सोलह सत्रह अट्ठारह, तीनों हो गए लगातार हैं। और इनको हम जोड़ेंगे अगर तो सोलह सत्रह और अट्ठारह, आठ सात पंद्रह छः इक्कीस, ये पाँच, ये आ गया। तो जितना जोड़ था उतने जोड़ आ गए इन तीनों को जोड़ने पर, तीनों संख्याएं हमें मिल गई। तो समझ में आ गया बच्चों कितना मज़ेदार सवाल है। तो इस तरह के सवाल, कोई भी सवाल है बच्चों, इनको बहुत आसानी से आप निकाल सकते हो। बस क्या करना है आपको, बस सवाल को तीन बार पढ़ना है और ध्यान से पढ़ना है कि क्वेश्चन में क्या क्या कह रहा है, पहले उसको समझना है। समझने के बाद फिर उसके बाद उसमें क्या है, हम जैसे पूर्णांक है तो पहले पूर्णांक, दूसरा पूर्णांक, तीसरा पूर्णांक, कंडीशन है लगातार है तो एक एक बढ़ता जाएगा। सम पूर्णांक होता तो दो दो बढ़ता, विषम पूर्णांक होता तो दो दो बढ़ता, ठीक है। और उसके बाद जैसे क्वेश्चन कह रहा है उसको हम सॉल्व कर लें, समीकरण जब हमारा बन जाता है फिर हल करेंगे और फिर उसके वैल्यू उसी में रख देंगे तो उसका मान आ जाता है। ओके, तो प्यारे बच्चों सभी वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिन्होंने पहला वीडियो नहीं देखा इससे पहले का उसको भी देखें, अंत तक जरूर देखें, जिससे आपके सारे कंसेप्ट आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए और किसी तरह के आपको दूसरे सवालों को करने में परेशानी ना हो। इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, एक बार करने का मतलब नहीं एक बार कर लिया हो गया, तो दो बार करो, तीन बार करो, करते रहो, बीच बीच में रिवाइज करते रहो, तो पेपर के टाइम पे आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं होगी और बस रिवाइज कर देना, हो गया सवाल। और सभी बच्चे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें, जिससे हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से पहुंचता रहे और आप अपने सवालों को हल करते रहें। Thanks for watching my channel. नमस्कार, जय हिंद बच्चों, जय हिंद।